प्रश्न छः का पाँच, वह भिन्न निकालें जिसके अंश में एक जोड़ने पर और हर में एक घटाने पर भिन्न एक हो जाता है, जबकि केवल हर में एक जोड़ने पर भिन्न एक बटा दो हो जाता है। तो प्रश्न छः का पाँच तो कह रहा है कि वह भिन्न निकालें, तो हम लिखेंगे माना कि माना कि भिन्न बराबर एक्स बटा बाई। ठीक है, हम क्या मान लेंगे कि भिन्न जो है एक्स बटा बाई है, यानी एक्स हो गया अंश, बाई हो गया हर। जो ऊपर आता है वो क्या होता है अंश, और जो नीचे होता है वो हर। तो हम क्या मान लेंगे कि भिन्न जो है एक्स बटा बाई है। तो लिखेंगे प्रश्न से क्या कह रहा है कि वह भिन्न वह भिन्न निकालें जिसके अंश में एक जोड़ने पर, यानी एक्स में एक जोड़ देंगे, अंश में एक कह रहा है तो अंश यहाँ पे कौन है, एक्स है। जो ऊपर होता है वो अंश होता है और जो नीचे होता है वो हर होता है। तो कह रहा है जिसके अंश में एक जोड़ने पर, यानी एक्स में एक जोड़ देंगे और हर में एक घटाने पर, हर में एक घटाने पर, तो देखिए हर में एक घटाएंगे तो हर है बाई, बाई में से एक घटा देंगे, भिन्न एक हो जाता है, यानी भिन्न एक हो जाता है, बराबर एक लिख लेंगे। अब यहाँ पे इससे हमें पहला समीकरण ज्ञात हो जाएगा। कैसे, तो x plus एक बराबर लिख लेंगे बाई माइनस एक, तिरछा गुना करेंगे तो x plus एक गुण बराबर बाई माइनस एक हो जाएगा। तो x minus by बराबर माइनस एक माइनस एक, ठीक है, ये प्लस एक को इधर लाएंगे तो माइनस एक हो जाएगा, यानी हो जाएगा x minus by बराबर माइनस दो। ये हो गया पहला समीकरण। क्या हो गया ये पहला समीकरण। अब कह रहा है, अब प्रश्न में देखेंगे, जबकि केवल हर में एक जोड़ने पर, कह रहा है जबकि केवल हर में एक जोड़ने पर, तो हर है बाई, बाई में एक जोड़ेंगे भिन्न एक बटा दो हो जाता है। ठीक है, यानी कह रहा है कि जबकि केवल हर में एक जोड़ने पे, तो हर क्या है यहाँ पे बाई है, तो बाई में एक जोड़ेंगे और एक्स तो उसी तरह रहेगा, तो एक्स बटा बाई जोड़ एक बराबर एक बटा दो। अब इससे हम दूसरा समीकरण ज्ञात कर लेंगे, तिरछा गुना करेंगे तो हो जाएगा दो एक्स बराबर बाई प्लस एक। देखिए तिरछा गुना कर रहे हैं तो दो गुना एक्स दो एक्स, बाई प्लस एक गुना एक बाई प्लस एक, तो ये हो गया दो एक्स माइनस बाई बराबर एक। ये हो गया दूसरा समीकरण। क्या हो गया ये दूसरा समीकरण।
तो दूसरा समीकरण और पहला समीकरण ज्ञात हो चुका है। अब लिखेंगे समीकरण, समीकरण पहला माइनस दूसरा से, यानी समीकरण पहला में से समीकरण दूसरा को घटाएंगे। तो समीकरण पहला है x माइनस वाई बराबर माइनस दो और समीकरण दूसरा है दो एक्स माइनस वाई बराबर एक। घटाना है तो चिन्ह बदलेंगे, प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, प्लस है तो minus, minus y plus y खत्म हो जाएगा, यानी शून्य आ जाएगा। एक्स माइनस दो एक्स क्या आ गया, माइनस एक्स माइनस दो माइनस एक माइनस तीन, यानी एक्स बराबर कितना आ जाएगा, तो अतः एक्स बराबर तीन, एक्स बराबर तीन। तो लिखेंगे समीकरण, समीकरण पहला में एक्स का मान रखने पर, समीकरण पहला में x का मान रखने पर, तो समीकरण पहला कहाँ पे है, तो समीकरण पहला है x माइनस वाई बराबर माइनस दो, तो x का मान रखेंगे, x का मान कितना आया है तीन, यानी तीन माइनस वाई बराबर माइनस दो, तो माइनस वाई बराबर कितना आ जाएगा, माइनस दो माइनस तीन, यानी वाई बराबर, तो वाई बराबर आ जाएगा, देखिए माइनस तीन माइनस दो कितना होगा, पाँच, माइनस पाँच, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है। इधर भी देखिए माइनस पाँच है, इधर माइनस बाई है, तो माइनस माइनस प्लस यानी बाई बराबर पाँच आ गया। तो लिखेंगे अतः भिन्न बराबर, तो भिन्न हम क्या माने थे एक्स बटा बाई, तो एक्स आ गया तीन, बाई आ गया पाँच, यानी तीन बटा पाँच इसका उत्तर होगा, ठीक है। तो इस तरह से प्रश्न छः का पाँच हल करेंगे।
प्रश्न छः का छः, किसी भिन्न के अंश में एक घटाने पर वह एक बटा तीन हो जाता है और हर में आठ जोड़ने पर वह एक बटा चार हो जाता है, भिन्न ज्ञात करें। तो प्रश्न छः का छः, तो लिखेंगे माना कि भिन्न बराबर एक्स बटा बाई। हम क्या मान लेंगे कि भिन्न जो है एक्स बटा बाई है। तो हम जानते हैं कि भिन्न में जो ऊपर रहता है उसको अंश कहते हैं और जो नीचे रहता है उसको हर, यानी अंश यहाँ पे एक्स हो गया और हर हो गया बाई। ठीक है, अब लिखेंगे प्रश्न से, क्या लिखेंगे प्रश्न से, कह रहा है किसी भिन्न के अंश में एक घटाने पर, तो देखिए किसी भिन्न के अंश में अंश एक्स है, कितना कह रहा है एक घटाने पर, तो किसी भिन्न के अंश में एक घटाने पर हर को कुछ नहीं करना है, तो अंश में एक घटाए हैं और हर उसी तरह है बाई, तो एक्स माइनस एक बटा बाई बराबर एक बटा तीन लिख लेंगे, क्योंकि प्रश्न में कह रहा है कि किसी भिन्न के अंश में एक घटाने पर वह एक बटा तीन हो जाता है। तो इससे हम पहला समीकरण अब ज्ञात करेंगे, तो हो जाएगा तिरछा गुना करेंगे तो तीन एक्स माइनस तीन बराबर बाई, तो तीन एक्स माइनस बाई बराबर तीन, ये हो गया पहला समीकरण। तीन एक्स माइनस बाई बराबर तीन हो जाएगा, बाई को इधर लाएंगे तो माइनस बाई, माइनस तीन को इधर लाएंगे तो तीन, ये हो गया पहला समीकरण। ठीक है, अब देखिए फिर से प्रश्न पढ़ेंगे, कह रहा है हर में आठ जोड़ने पर वह एक बटा चार हो जाता है, यानी हर में, हर क्या है बाई है, तो हर में आठ जोड़ने पर तो बाई प्लस आठ यानी एक्स बटा बाई प्लस आठ बराबर, तो हर में आठ जोड़ने पर वह एक बटा चार हो जाता है, तो एक बटा चार लिख लेंगे। अब तिरछा गुना करेंगे तो चार एक्स बराबर बाई प्लस आठ, तो चार एक्स माइनस बाई, चार एक्स माइनस बाई बराबर आठ, ये हो गया दूसरा समीकरण, इसको हम लिख लेंगे। ठीक है, इसको हम दूसरा समीकरण लिख लेंगे। अब देखिए तो पहला समीकरण और दूसरा समीकरण मिल चुका है। अब लिखेंगे समीकरण पहला माइनस दूसरा से, यानी समीकरण पहला में से दूसरा समीकरण को घटाएंगे, समीकरण पहला माइनस दूसरा से। तो समीकरण पहला कितना है, तीन एक्स माइनस बाई बराबर तीन। समीकरण दूसरा कितना है, चार एक्स माइनस बाई बराबर आठ। घटाना है इसको, तो प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, प्लस है तो माइनस, चिन्ह बदल जाएगा। तो माइनस बाई और प्लस बाई शून्य आ गया। तीन एक्स माइनस चार एक्स यानी माइनस एक्स बराबर माइनस ये तीन माइनस आठ यानी माइनस पाँच, तो एक्स बराबर कितना आ गया, अतः एक्स बराबर आ गया पाँच। देखिए माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, दोनों तरफ है, तो एक्स बराबर पाँच आ गया। अब लिखेंगे समीकरण, समीकरण पहला में x का मान रखने पर, समीकरण पहला में x का मान रखने पर, तो समीकरण पहला क्या है, तीन एक्स माइनस बाई बराबर तीन, यह है समीकरण पहला। तो, तो x के जगह पर कितना रखेंगे, पाँच, यानी तीन गुना पाँच माइनस बाई बराबर तीन, तो बाई बराबर कितना हो जाएगा, अतः बाई बराबर हो जाएगा पाँच या पंद्रह माइनस तीन यानी बारह। देखिए पाँच या पंद्रह, पंद्रह में से तीन घटा देंगे, बाई को इधर लाएंगे तो प्लस में हो जाएगा। तो एक्स और बाई का मान आ चुका है, लिखेंगे अतः भिन्न बराबर, भिन्न हम एक्स बटा बाई माने थे तो एक्स का मान कितना आया था पाँच, बाई का मान बारह, यानी इसका उत्तर आ गया पाँच बटा बारह। ठीक है, तो इस तरह से इसको हल करेंगे।